दिल्ली पुलिस और ऑब्वियसली वो अमित शाह जी के कहने पे एकदम इतनी ज़्यादा कोशिश कर रहे थे कि किसी हालत में इन्हें परमिशन नहीं मिलनी चाहिए रामलीला मैदान की, फिर भी कोर्ट ने परमिशन दी। सिर्फ मुसलमानों की आवाज़ नहीं उठा रहे और भी कमज़ोर तबकों की आवाज़ उठा रहे हो, इसलिए हम आपका ये प्रोग्राम नहीं होने देंगे। कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी की आवाज़ उठाए, मुस्लिम S C S T O B C की आवाज़ उठाएँ, जो बाकी S C S T O B C हैं वो मुसलमानों की आवाज़ उठाएँ, क्रिश्चियंस की आवाज़ उठाएँ, सिखों की आवाज़ उठाएँ। इसी चीज़ से सरकार डर रही है, इसीलिए ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत की इतनी शिद्दत से मुखालफत हो रही है कि दिल्ली पुलिस अपनी किसी भी हद तक जाकर ये बोल रही है कि आपका प्रोग्राम नहीं होने देंगे। ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत को इस बुनियाद पर नहीं करने दिया गया कि इस ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत में आप लोग सिर्फ मुसलमानों की आवाज़ नहीं उठा रहे और भी कमज़ोर तबकों की आवाज़ उठा रहे हो, इसलिए हम आपका ये प्रोग्राम नहीं होने देंगे। पुलिस के अधिकारियों ने हमारे लोगों को ये बताया कि हम लोगों के ऊपर ऊपर से दबाव है कि अगर आप मुसलमान ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत कर रहे हो, बेशक करो, हम आपकी टीवी कवरेज कराएंगे, हम आपको बसें दिलवाएंगे, हम आपको हर तरह से मदद भी करेंगे, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की बात करो। हमारे इनकार करने पे हमारी परमिशन कैंसिल हुई। उसके बाद हमने कोर्ट से इजाज़त लेके दोबारा दो नहीं तीन राउंड बाद हमें कोर्ट से इजाज़त मिली, लेकिन दिल्ली पुलिस और यूनियन ऑफ इंडिया और दूसरे महकमों ने, ख़ास तौर पे यूनियन ऑफ इंडिया और दिल्ली पुलिस ने ये कोर्ट को कन्विंस किया कि दस हज़ार से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए और हमें कंडीशनल परमिशन मिली कि दस हज़ार से ज़्यादा लोग नहीं होंगे। ये अंडरटेकिंग कोर्ट से हमने ली और कोर्ट ने हम पे बंदिश भी लगाई। लेकिन जब हमने 18 दिसंबर की कोर्ट से हमें परमिशन मिली, बावजूद इसके कि दिल्ली पुलिस ने और बाकी सभी महकमों ने उसकी भरपूर मुखालफत की, 50 तरीके की उसमें कमियां निकालने की कोशिश की, लेकिन कोर्ट ने इजाज़त दी, लेकिन दस हज़ार की परमिशन के साथ। और इस परमिशन के बाद भी रुकावटें डालने की कोशिश ख़त्म नहीं हुई। हम
सर, कोर्ट के द्वारा आप लोग कोर्ट के पास जा रहे हैं, परमिशन आपकी हटा दी जा रही है, मतलब आपको और कहीं, कहीं कैसे ना कैसे बाउंड किया जा रहा है, तो क्या गारंटी है जनवरी या फेब में जो आप कह रहे हैं उसमें दोबारा बाउंड नहीं किया जाएगा? क्योंकि इलेक्शन के बाद सरकार जो है वो बीजेपी की बन रही है सूत्रों के हवाले से, तो क्या आपको लगता है उस, उस समय प्रेशर नहीं आएगा?
ये जो सूत्र है ना, जो ये झूठी खबरें फैलाते हैं सरकार बन रही है, इन्हीं आरएसएस के सूत्रों के खिलाफ ही ये सारा प्रोग्राम हो रहा है। और जैसे कोर्ट ने हमें दिल्ली पुलिस और ऑब्वियसली वो अमित शाह जी के कहने पे एकदम इतनी ज़्यादा कोशिश कर रहे थे कि किसी हालत में इन्हें परमिशन नहीं मिलनी चाहिए रामलीला मैदान की, फिर भी कोर्ट ने परमिशन दी। अब हम कोर्ट की आदेश की अवहेलना नहीं कर सकते, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं कर सकते, इसलिए हम नहीं कर रहे हैं। इसीलिए हम ये दोबारा एप्लीकेशन लगा रहे हैं कि हमारे ऊपर कोई बंदिश नहीं लगनी चाहिए, किसी और नागरिक पे नहीं लगती, जैसे कोई पॉलिटिकल पार्टी करना चाहे तो उसको लाखों लाखों लोग लाने की भी परमिशन होती है। तो हम लोग तो ऐसे कोई वसाइल वाले भी लोग नहीं हैं, ये लोग खुद इकट्ठा होना चाहते हैं और वो सभी मजलूमों की आवाज़ उठाना चाहते हैं, तो उनको रोका ना जाए। हमें पूरी उम्मीद है कोर्ट ने जैसे हमारी पहले सुनी थी अभी भी सुनेगी। हम लोगों ने बहुत कोशिश की कि हम ये इंश्योर कर लें कि दस हज़ार से कम लोग आए, लेकिन
अभी हमें अभी हमें रोका नहीं गया है। अभी हमने खुद ही ये एहतियात की है कि कोर्ट ने हम पे दस हज़ार की कंडीशन लगाई है। अगर हमारी भीड़ ज़्यादा हो जाती है तो ये हुक्म उदूली होगी और हम हुक्म उदूली नहीं करना चाहते, हम संविधान के दायरे में रहना चाहते हैं।
कोर्ट की
और पुलिस यकीनन हमारी दस हज़ार को भी वो कह देंगे कि पंद्रह हज़ार है तो हमारे ऊपर मतलब बिला वजह अपने लोगों को तकलीफ़ में डालना मुनासिब नहीं समझा।
आज भी हमारे असिस्टेंट को अभी एक फ़ोन आया था, तो उसमें पुलिस ये कह रही है कि आपकी अस्सी हज़ार से ज़्यादा लोग आएंगे। ये अभी कुछ देर पहले फ़ोन आया है। तो इसी सब से तो अब हम इसीलिए कोर्ट के पास जाएंगे कि कोई बंदिश ना रखी जाए। हम चाहते हैं कि बगैर बंदिशों के मुल्क की और संविधान की रक्षा के लिए मुसलमानों को एक ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत तय करके आने वाले रास्ते को तलाशना चाहिए, तलाशने का मौका मिलना चाहिए और सभी मजलूमों की हिफाजत की रास्ते को तलाशने का मौका मिलना चाहिए। ये ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत को आरएसएस और बीजेपी रोकना क्यों चाहती है, कितनी शिद्दत से रोकना चाहती है, उसकी वजह इसी ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत के एजेंडा में छुपी हुई है कि हम हर एक मजलूम की आवाज़ उठाएंगे, एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटीज़ के लोग मिला के मुल्क में अट्ठासी परसेंट होते हैं। तो ये जो बयासी परसेंट की बात आप कर रहे हो, अट्ठासी परसेंट लोगों का जो ये जमावड़ा बन रहा है, और वो उस तरीके से बनेगा कि एक कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी की आवाज़ उठाए, मुस्लिम S C S T OBC की आवाज़ उठाएं, जो बाकी S C S T OBC हैं वो मुसलमानों की आवाज़ उठाएं, क्रिश्चियंस की आवाज़ उठाएं, सिखों की आवाज़ उठाएं। इसी चीज़ से सरकार डर रही है, इसीलिए ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत की इतनी शिद्दत से मुखालफत हो रही है कि दिल्ली पुलिस अपनी किसी भी हद तक जाकर ये बोल रही है कि आपका प्रोग्राम नहीं होने देंगे जब तक आप सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं करें।